तो हे गाइस पुनित इस बैक में तना दा व्लॉग और इस वीडियो में हम लोग जानेंगे अबाउट वाट इस फ्लिकर जो आपके वीडियो में आप लोग को कई बार देखने को मिलता है आप लोग कभी बार शूट करते होंगे इंडोर सिचुएशन में या ऐसी लाइट स सिचुएशन में जो आटिफिशल लाइट होती है राइट तो वहां पे आप देखते होंगे कि आपकी जो वीडियो है उसमें लाइनिंग्स चलना स्टार्ट हो गई है उसे फ्लिकर भी बोला जाता है लाइट का तो क्यों आता है वीडियो में उसके बारे में हम लोग जान तो सबसे बड़ी चीच अगर आप एक आटिफिचल लाइट में काम कर रहे है यानि इंडोर लाइट में काम कर रहे है जहां पर इस टाइप की लाइट लगी है वेडिंग में हम लोग पार लाइट देखते हैं जो बहुत जारा परिशान करती है इस टाइप की लाइट जाएगी तो कामरा जो है वो लाइट की ब्रीफिंग रेट या लाइट की रीफ्रेश रेट को रिकॉर्ड करना स्टाट कर देता है ऐसा क्यों होता है इसके पीछे बहुत बड़ा रीजन है जो हमारे इंडिया की एलेक्रिसिटी वो 50 हर्ट पे आती है 50 हर्ट का मतलब है ज इसलिए इंडिया में हमेशा रेक्रमेंड किया राता है कि आप पाल फॉर्मेट पर शूट करें जो कि 50 P और 25 P होता है और जो लोग यूए और जयपान में होते हैं वहां पे सदिश किया राता है कि वो लोग 60 P और 30 P शूट करें जो कि NTSC वाला फॉर्मैट है लाइट की अपनी रिफ्रेश रेट होने की वहरे से जब हम लोग अपनी क्यामरा की शटर स्पीड को 100 से उपर ले जाते हैं उस सिचुएशन में क्यामरा का जो सेंसर है वो लाइट की रिफ्रेश रेट को कैच करना स्टार्ट कर जेता है कभी जो लाइट है वो कॉंस्टेंटली नहीं जलती है उसका अपना एक रिफ्रेश रेट होता है जैसे एक एक एक्जामपल एक आप टूबलाइट का तूब लाइट अन करते हैं तो तूबलाइट हमें लगता है कि कॉंस्टेंटली चल रही है या फिर जो चौनस्टेंट नहीं चलती है उनकी लाइट्स वन टूरी जिए उनको नहीं कर पाती है हमें लगता है कि वो चौनस्टेंटली चल रही है बड़ जो हमारा कामेरे का संसर है बिकॉस अम जैसी शेटर स्पीड बढ़ाते है हमारी वो उस रिफरेश रिट को रिकॉर्ट करना स्टार्ट कर जेता है इस सिचुएशन में प्रॉबलम क्य है वो हंडेट होनी चाहिए अगर आप इंडिया में और ऐसे स्पेसिफिक एरिया में काम कर रहे है क्योंकि हमारी यांकी एलेक्रिशिटी 50 हर्स के तौम उसका डबल का शेटर स्पीड रखते है उसको सिंग करने के लिए उसकी रिफ्रेश रेट को सिंग करने के जैसे आप उसे हंडेट करेंगे आपका जो स्क्रीन पर फ्लिकर है वो बिल्कुल पंद हो जाएगा और अगर आप उसको बढ़ा देंगे देन फिर अगेन आपको स्क्रीन पर फ्लिकर आते भी दिखेगा यह यह यूजरी प्रॉब्लम फेस होती है इंडोर सिचुएशन में आप आपको स्क्रीन पर फ्लिकर आते वे दिख रहा है तो आपको डरने की ज़रूवत नहीं है आपको अपनी शेटर स्पीड को 1 बाइ 100 कर देंगे आपको स्क्रीन पर फ्लिकर वो आटमाटिकली गाइप हो जाएगा और आप अपने वीडियो को स्मूथली शूट कर पाएंगे जो लोगों के पास में DSLR होता है उन लोगों को यह मेजर पॉब्लम फेस होती है वेडियो शूट करे टाइम पर क्योंकि DSLR में बिल्ट इन अंडी फिल्टर नहीं होता और अंडी फिल्टर नहीं होने के विजए से हम लोग हमेशा अपनी शेटर स्पीड बढ़ा के रखते जहां पर आपको शेटर स्पीड बढाने की जरुबत पढ़ रही है वहां शेटर स्पीड बढ़ाने की जरुबत नहीं पड़ेगी एंडी फिल्टर को लगा करके तो इसी वारे से आप लोगों को फ्लिकर देखने को मिलता है और यही इस सलूशन है जो आपको करना पड़ कुछ भी परचिस करना जाहें दिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलिम बेल है थैंक यू फॉर वाटिं इस वीडियो स्टेउन एंड से रॉक